Hello everyone and once again welcome to Umar Tazkeer YouTube channel, myself Umar Tazkeer. Guys, SEO course के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं about coverage report of Google Search Console. Guys, जब कभी भी हम Google Search Console के अंदर अपनी वेबसाइट को सबमिट करते हैं और अगर हम ये मान लें कि हम अपनी वेबसाइट को पहली बार सबमिट कर रहे हैं तो थोड़े टाइम के बाद देखते हैं कि Google Search Console के अंदर बहुत सारी रिपोर्ट्स जो है वो जनरेट हो जाती है। अब एक बिगिनर के लिए बहुत बड़ा कंफ्यूजन होता है कि उसे किस रिपोर्ट के ऊपर सबसे ज्यादा ध्यान देना है या उसे शुरुआत कहां से करनी है, किन रिपोर्ट्स को उसको देखना है और कौन सी रिपोर्ट्स कौन सी इंफॉर्मेशन दे रही हैं और अगर कोई एरर वगैरह आ रहे हैं तो किस तरीके से उसे सॉल्व करना है। तो अगर कोई बिगिनर इस वीडियो को देख रहा है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि सबसे पहले तो आपको जो कवरेज रिपोर्ट है ना उसी को कवर करना है, उसी को समझना है और उसमें जो इश्यूज हैं सबसे पहले आपको उन्हीं इश्यूज को सॉल्व करना है और उसके बाद आपको दूसरी जो रिपोर्ट्स हैं जैसे परफॉर्मेंस की रिपोर्ट्स हैं और भी बहुत सारी रिपोर्ट्स हैं उनके ऊपर आपको जाना है। देखो, सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि कवरेज जो रिपोर्ट है इंडेक्स वाले सेक्शन के अंदर हमें देखने को मिलती है। जैसे आप यहां पर भी देख सकते हो, आ, मेरे लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर यहां पर मेरा जो यूआरएल है वो ओपन है, ठीक है, और Google Search Console में यहाँ पर इंडेक्स वाले सेक्शन के अंदर हमें कवरेज रिपोर्ट दिख रही है और इसके अंदर ये सारी इंफॉर्मेशन जिसको भी मैं डिस्कस करूंगा आपसे। बट आखिर क्यों हमें सबसे पहले कवरेज रिपोर्ट को ही समझना चाहिए? देखो, रीजन सीधा सा है कि Google Search Console को हम क्यों यूज कर रहे हैं, ताकि जो क्रॉलर्स हैं वो हमारी वेबसाइट को और बेहतर तरीके से समझ सकें और अगर कुछ इश्यूज आ रहे हैं with regards to crawling as well as with regards to indexing तो हमें पता कैसे चलेंगे, राइट। तो बीच में गूगल ने हमें एक टूल दे दिया Google Search Console के नाम से कि देखो भाई, अगर आपकी वेबसाइट के अंदर कुछ क्रॉलिंग से रिलेटेड इश्यूज आ रहे हैं, अगर आपकी वेबसाइट के अंदर कुछ Indexing से रिलेटेड इश्यूज आ रहे हैं, तो हम आपको थ्रू दिस प्लेटफॉर्म हम आपको नोटिफाई कर देंगे अलॉन्ग विद द सजेशंस कि आप ये चीजें कर लो तो आपके ये जो इश्यूज है वो सॉल्व हो जाएंगे। अब हमने अगर वेबसाइट बनाई और हमने ये सोचा कि हमें हमारी वेबसाइट का SEO करना है, तो ये बात तो बाद में आएगी कि किन कीवर्ड्स के ऊपर हमारी वेबसाइट रैंक हो रही है, किन कीवर्ड्स के ऊपर हमारी वेबसाइट नहीं रैंक हो रही, कहां रैंक हो रही, कहां नहीं रैंक हो रही है, किस पोजीशन पर रैंक हो रही है, ये सारी बात की चीजें हैं। जब तक हमारी वेबसाइट के पेजेस इंडेक्स नहीं होंगे, यानी वो कवरेज में नहीं आएंगे, जब तक गूगल उनको डिस्कवर नहीं कर पाएगा कि इनकी वेबसाइट के ऊपर ये एक पेज है, स्लैश सर्विसेज का एक पेज है, स्लैश कॉन्टेक्ट अस का एक पेज है, अगर गूगल को यही नहीं पता चलेगा तो आगे की सारी कहानी जो है ना वो तो काम करेगी ही नहीं, है ना। तो सबसे पहले अगर हमारे पास वेबसाइट होती है और हम उसको Google Search Console के अंदर सबमिट करते हैं तो हमें ये चेक करना होगा कि हमारे जितने भी इंपॉर्टेंट पेजेस हैं ना वो कवरेज में हैं भी या नहीं है, मतलब वो प्रॉपरली इंडेक्स हुए भी हैं या नहीं हुए। ऐसा तो नहीं है कि हमारे इंपॉर्टेंट पेजेस किसी भी रीजन की वजह से हो सकता है ना इंडेक्स हुए हों, ऐसा तो नहीं है। तो इन सारी चीजों की जो हमें रिपोर्ट है वो हमें मिलती है कवरेज के अंदर। तो अब आप खुद ही समझने की कोशिश करिए कि परफॉर्मेंस से पहले हमें यह समझने की जरूरत है कि हमारी वेबसाइट का कवरेज जो है वो प्रॉपरली हुआ है या नहीं हुआ है, या जो हमारी वेबसाइट की Indexing है, जिन भी इंपॉर्टेंट पेजेस को हम रैंक करना चाहते हैं उनकी प्रॉपर हुई है या नहीं हुई है। बहुत सारे जो हैं केसेस अगर अभी आप देखेंगे भी, एग्जांपल जब मैं आपको बताऊंगा तो आपको पता चलेगा कि बहुत सारे केसेस में जो है हमारी वेबसाइट की जो बहुत सारे पेजेस हैं उनकी Indexing नहीं होती है और हम उस चीज़ को इग्नोर भी कर देते हैं, क्योंकि हमें रीजंस पता चल जाते हैं कि हमारा ये वाला पेज क्यों नहीं इंडेक्स हुआ है, ये वाला पेज क्यों हमारा एक्सक्लूड कर दिया गया है, ठीक है। तो वहां पर हम देखते हैं कि अगर ये सही रीजन की वजह से जो है वो एक्सक्लूड किया गया तो हम उसको इग्नोर कर देते हैं। फाइन। तो गाइस हम लोग देखेंगे यहाँ पर कि कवरेज रिपोर्ट में हमें क्या देखने को मिलता है। तो यहाँ पर मैंने दो प्रॉपर्टीज ओपन कर रखी, मतलब दो कंसोल ओपन कर रखे ताकि मैं आपको डिफरेंस भी बता सकूं। दोनों ही डमी वेबसाइट्स हैं, बहुत ज्यादा डेटा इसके अंदर नहीं है, डेमो टाइप की या डमी टाइप की आप इनको वेबसाइट समझ सकते हो, बट पॉइंट्स आपको ध्यान से समझने हैं। देखो जब मैं यहां पर आता हूं कवरेज के अंदर तो मैं मेरे को यहां पर सबसे पहले दिख रहा है ऑल नोन पेजेस, और मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूं तो मुझे कुछ नहीं दिख रहा है। कहने का मतलब कि जितने भी पेजेस फाइंड करे हैं Google Search Console ने, वो किसके थ्रू फाइंड किए हैं, क्योंकि आपके पेजेस तक पहुंचने के डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज हो सकते हैं। जैसे एक तरीका ये हो सकता है कि बैकलिंक कहीं पर मेंशन है उसके थ्रू जो पेजेस हैं वो डिस्कवर किए गए हों। ऐसा भी हो सकता है कि साइट लिंक के थ्रू जो पेजेस हैं वो डिस्कवर किए गए हों। तो जो अलग-अलग तरीके हैं वो हो सकते हैं। फाइन। तो यहां पर आप देख रहे हो जितने भी पेजेस हैं जो हमारी वेबसाइट के ऊपर डिस्कवर्ड है वो सभी पेजेस यहां पर हैं कि इतने सारे जो पेजेस हैं वो आपकी वेबसाइट में डिस्कवर किए गए हैं कवरेज वाले सेक्शन के अंदर, वो आपको दिखाई देंगे। बट यहीं पर अगर मैं दूसरी वेबसाइट के ऊपर जाता हूं तो यहां पर आप देख रहे थे आपको जो ड्रॉप डाउन है वो नहीं दिख रहा है, बट यहां पर जो आप देखोगे तो आप देखोगे यहां पर all known pages, all submitted pages कितने हैं, और उसके बाद अगर आप देखोगे तो साइट मैप जो होता है हमारा उसके थ्रू कितने पेजेस इस सेक्शन के अंदर आए हुए हैं वो भी आप देख सकते हो, क्योंकि साइट मैप के अंदर भी तो कुछ पेजेस होते हैं, तो वो जो पेजेस हैं वो ऑल सबमिटेड पेजेस में आ जाएंगे। अदरवाइज ऑल नोन पेजेस, कोई भी सोर्स हो, कहीं से भी डिस्कवर किया हो, बट गूगल ने उन पेजेस को डिस्कवर कर लिया। तो इसलिए मैंने दो चीजें ओपन कर रखी ताकि आपको जो डिफरेंस है ना वो भी प्रॉपरली समझ में आ जाए। अब बोलोगे सर यहां पर क्यों नहीं दिखा रहा है साइट मैप्स, यहां पर भी तो दिखाना चाहिए। अगर यहां पर आप साइट मैप हमें दिखा रहे हो तो यहां पर भी साइट मैप दिखाना चाहिए। अब यहां पर साइट मैप इसलिए नहीं दिखा रहा है क्योंकि हमने यहां पर साइट मैप सबमिट ही नहीं किया है। तो अगर हम साइट मैप यहां पर सबमिट ही नहीं करेंगे तो कवरेज में साइट मैप से जो यूआरएल डिस्कवर हुए वो दिखाएगा ही नहीं। इसका मतलब एक और क्वेश्चन का आपको आंसर मिल गया कि ये जरूरी नहीं है कि site maps are the source of indexing. इस बात को आप समझो, बहुत सारे लोग समझते हैं कि साइट मैप्स अगर नहीं लगाएंगे हम तो हमारी वेबसाइट इंडेक्स ही नहीं होगी या पेजेस हमारे इंडेक्स ही नहीं होंगे। ऐसा बिल्कुल नहीं है। वो बात यहां से जस्टिफाई भी होती क्योंकि यहां पर तो साइट मैप नहीं है ना, साइट मैप नहीं है फिर भी आप देखो इतने पेजेस जो है वो वैलिड दिखा रहा है। यहां पर अगर आप देखोगे तो साइट मैप है और साइट मैप यहां पर सबमिट भी है, और यहां पर अगर आप आओ वापस तो आप देखोगे कि साइट मैप में कितने पेजेस हैं वो भी आपको यहां पर दिख रहा है। फाइन, तो एक चीज तो आपको ये क्लियर हो गई। उसके बाद आप यहां पर आओगे तो जैसे जो भी आपके पेजेस, आप मेक श्योर कर लो कि आपके पेजेस यहां पर ज्यादा दिख रहे हैं या कम दिख रहे हैं आपकी वेबसाइट में कितने पेजेस, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि वेबसाइट में बहुत सारे यूआरएल्स बन जाते हैं, स्पेशली ई कॉमर्स वेबसाइट में या अगर आपकी वेबसाइट गड़बड़ हो गई, थोड़े से जो है मालवेयर्स वगैरह अगर आपकी वेबसाइट के अंदर आ गए हैं, जिसको आप वायरस वगैरह बोल सकते हो, अगर वो कुछ गड़बड़ी है तब भी आप देखोगे यहाँ पर बहुत सारे आपको गड़बड़ गड़बड़ से यूआरएल जो है वो दिखने लगेंगे। स्पेशली ऐसा तब होता है जब आपकी वर्डप्रेस की वेबसाइट होती है। तो मैं ये चीज़ भी आपको यहीं पर क्लियर कर देता हूँ ताकि आपको भविष्य में कोई प्रॉब्लम ना हो। फाइन। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे, मैं इस पर्टिकुलर वेबसाइट को लेकर चल रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर पेजेस कम है, आपको चीजें ज्यादा आसानी से समझ में आ जाएंगी। अगर मैं ऑल नोन पेजेस के ऊपर जाता हूं तो आप सबसे पहले यहाँ पर देखोगे आपको एरर्स वाला सेक्शन दिखेगा और नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको रिपोर्ट भी दिखेगी कि एरर्स अगर आए हुए हैं तो क्या एरर है वो और किस यूआरएल में वो एरर आया हुआ है। क्योंकि जितना भी SEO होता है ना, आप मान के चलो ये बात आप बिल्कुल समझ लो कि जितना भी SEO होता है वो पेज वाइज होता है। तो कुछ भी आप स्टडी करते हो, कोई भी रिपोर्ट बनाते हो, कोई भी बैकलिंक्स बनाते हो, कोई भी ऑन पेज करते हो, सब कुछ आप पेज वाइज ही करते हो। तो अगर आप एक चीज हमेशा ध्यान रखोगे ना कि SEO पेज वाइज होता है तो आपको कभी कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो यहां पर जो आपको एरर्स भी दिखेंगे ना, तो यहां पर तो हमें बता रहा है अभी कोई भी इश्यू नहीं है और आपको मेक श्योर करना है कि ये चीज हमेशा जीरो रहे, ठीक है, एरर्स नहीं आने चाहिए। तो अगर कोई एरर्स आता है तो यहां पर आपको पता चलेगा कौन सा एरर है, उसका टाइप क्या है। जब उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आप ये भी देखेंगे कि वो जो एरर आ रहा है वो किन किन पेजेस में आ रहा है और उसके साथ साथ आपको सजेशंस भी मिल जाएंगे किस तरीके से आप उसको रिमूव कर सकते हो। फाइन, तो आपको मेक श्योर करना है कि यहाँ एरर्स ना आए। उसके बाद यहाँ पर वैलिड विद वार्निंग्स हमें दिखता है। सीधा सा मतलब यह है कि हमारा जो पेज है, जो भी यहाँ पर दिखेगा, ठीक है, कि हमारा जो पेज है वो वैलिड तो है बट कुछ स्पेसिफिक वार्निंग्स के साथ है, तो आप उन वार्निंग्स के ऊपर काम कर लेंगे तो फिर आपको यहाँ पर जो है वो पेज फिर वैलिड वाले सेक्शन में आ जाएगा अगर आप उन वार्निंग्स को रिमूव कर देंगे तो। ठीक है, बहुत ही बेसिक सी चीज़ है। उसके बाद वैलिड में अगर मैं आता हूं तो आप देख सकते हो यहाँ पर 11 पेजेस जो है वो वैलिड में दिखा रहा है। These pages are submitted and indexed, ठीक है, 10 पेजेस ऐसे हैं जो सबमिटेड हैं और इंडेक्स्ड हैं, और एक पेज ऐसा है जो इंडेक्स्ड तो है बट साइट मैप में नहीं सबमिटेड है, इसलिए सबमिटेड में नहीं दिखा रहा है। देखो सबमिटेड का मतलब होता है हम अपनी तरफ से जब यूआरएल Google Search Console के अंदर देते हैं तो that comes under the submitted thing कि मैंने खुद दिया। अब वो देने का तरीका क्या हो सकता है, साइट मैप के थ्रू हो सकता है। तो अगर मैं साइट मैप अपलोड करता हूं इसका मतलब हमने सबमिट किया यूआरएल, ठीक है, गूगल कहीं से ढूंढ लेता है, गूगल क्रॉल करके ढूंढ लेता है मेरे यूआरएल को। उसका मतलब ये हुआ कि अगर वो क्रॉल करता है फिर इंडेक्स कर लेता है तो वो इंडेक्स्ड है but that is actually not submitted in the site map. तो यहां पर जो स्टेटस हमें दिख रहा है वो वैलिड दिख रहा है 11 यूआरएल्स का, क्योंकि सबमिट तो हो गए ना यूआरएल्स। अब वो चाहे हमारे साइट मैप्स के थ्रू सबमिट हुए हो, चाहे वो हमारे डायरेक्टली क्रॉलर ने ढूंढ लिए हो, वो मुद्दा नहीं है, बट अगर हमारे वेबसाइट प्रॉपरली सबमिट हो चुके हैं which means that ये सारी चीजें वैलिड है। अब इंपॉर्टेंट चीज जो यहां पर आप देखोगे, एक्सक्लूडेड। एक्सक्लूडेड का मतलब इन यूआरएल्स को इग्नोर कर दिया है गूगल ने। अब ये इंपॉर्टेंट चीज है, क्यों भाई, क्यों इग्नोर कर दिया? अब इस बात को समझोगे तो आपको सारी चीजें क्लियर समझ में आ जाएंगी। देखो मैं एक्सक्लूडेड पे जाता हूं, अब ये बता रहा है अगर मैं इनको ऑफ कर दूं, क्योंकि केवल मैं अभी आपको दिखाना चाहता हूं एक्सक्लूडेड वाली डेटा, हम लोग नीचे आ जाते हैं। तो ये बोल रहा है कि एक्सक्लूडेड है क्योंकि एक अल्टरनेट पेज मिला हुआ है विद प्रॉपर कैनोनिकल टैग। मतलब दो पेजेस थे और दोनों पेजेस के ऊपर सेम कंटेंट था, ठीक है, जिसमें से गूगल कहता है दोनों के ऊपर सेम कंटेंट था, हम दो पेजेस को क्यों इंडेक्स करें, हम तो किसी एक पेज को इंडेक्स करेंगे क्योंकि वही ओरिजिनल और मास्टर पेज है। इसके बारे में मैंने कैनोनिकल वाला जो लेक्चर है हमारा उसमें बहुत डिटेल में बात करी थी, इसलिए मैं कह रहा हूं कि चीजें अगर डिटेल में समझनी है ना तो फिर वीडियोस को प्रॉपरली थोड़ा सा फॉलो करते रहना तो और अच्छे तरीके से चीजें समझ में आ जाएंगी। तो दो पेजेस हैं, सेम कंटेंट के ऊपर है, तो अब कंफ्यूजन ये हो गया कि इसमें से ओरिजिनल कौन है। तो जो भी ओरिजिनल पेज होगा वही तो इंडेक्स होगा, जो दूसरा पेज होगा जो ओरिजिनल नहीं है, ठीक है, वो वाला पेज इग्नोर हो जाएगा, यहां की लैंग्वेज में वो वाला पेज एक्सक्लूड हो जाएगा। तो अगर मैं यहां पर जाता हूं अल्टरनेट पेज विद प्रॉपर, तो मैं इसके ऊपर जाता हूं। अब देखो यहां पर तुम्हें खुद ही समझ में आएगा। इस पेज को मैं ओपन करता हूं, यहां पर यूआरएल बहुत ध्यान से देखना, क्या दिख रहा है तुम्हें, about dot H T M L. तुम्हें एक यूआरएल यहां पर दिख रहा है about dot H T M L, ठीक है, एक ये यूआरएल हो गया। अगर मैं केवल अबाउट ओपन करता हूं तो आप देखो ये भी तो सेम ही है, कंटेंट तो सेम ही, मतलब दो अलग-अलग यूआरएल्स पे सेम कंटेंट आ रहा है। यहां पर मैं about dot H T M L open कर लेता हूं, आप देख लो ये भी यूआरएल है, ये भी यूआरएल, दो अलग-अलग यूआरएल्स के ऊपर सेम कंटेंट आ रहा है। अब आप बोलोगे सर एक ही चीज तो है, ये भी तो स्लैश अबाउट है, ये भी तो स्लैश अबाउट है, बट मैंने आपको बताया था कि अगर कुछ भी चेंज हो जैसे डॉट एच टी एम एल है, ये गूगल इसको एक डिफरेंट यूआरएल कंसीडर करता है, इसको गूगल एक डिफरेंट यूआरएल कंसीडर करता है, बिल्कुल वैसे ही जैसे ट्रिपल डब्ल्यू वाले वर्जन को और नॉन ट्रिपल डब्ल्यू वाले वर्जन को, दोनों को गूगल डिफरेंट यूआरएल्स कहो या पेजेस कहो तो ज्यादा आपको समझ में आएगा, दो डिफरेंट पेजेस जो है वो कंसिडर करता है। तो अब आप बताओ मेरे को, यहां पर एक पेज है या दो पेज है, दोनों पेज के ऊपर कंटेंट क्या है, कंटेंट सिमिलर है। अगर दोनों पेजेस के ऊपर कंटेंट सिमिलर है तो यहां पर तो प्रॉब्लम क्रिएट हो गई ना, तो एक ही पेज तो इंडेक्स होगा। तो इसलिए यहां पर आप देख रहे हो कि इन्होंने बोला कि बहुत सारे ऐसे पेजेस थे जिनमें ये इशू था, ठीक है, चौदह ऐसे पेजेस थे जिनमें ये इशू था, ठीक है, तो वो वाले पेजेस को इग्नोर कर दिया गया है। उसी तरीके से अगर आप यहां पर आते हो not found, बहुत सारे ऐसे पेजेस हैं जो not found हुए, जो एग्जिस्ट ही नहीं करते, तो हमें इनको सॉल्व करना पड़ेगा प्रॉपर तरीके से। Duplicate with without user selected canonical. अब ये पेजेस डुप्लीकेट तो हैं बट इनका कोई कैनोनिकल नहीं, इनका कोई मास्टर पेज नहीं बताया गया, ठीक है, तो ये भी एक एरर है। तो अगर हम इनको प्रॉपरली कैनोनिकलाइजेशन इनका कर दें या ये जो इशू है इसको हम सॉल्व कर दें तो ये पेजेस भी सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। अगर आप कुछ इसमें सॉल्यूशन कर लेते हैं तो उसके बाद थोड़ा सा टाइम लगता है और फिर ये कवरेज वाली रिपोर्ट के अंदर आपको जो भी आपने चेंजेस किए हुए हैं अगर वो ठीक तरीके से आपने किए तो वो आपको यहाँ पर रिफ्लेक्ट हो जाते हैं। तो जैसे आप यहाँ पर देखोगे लास्ट अपडेटेड जो है वो तीन आठ को है, मतलब आठ मार्च को ये लास्ट जो अपडेटेड रिपोर्ट है, थोड़ा टाइम लगता है। आज की जो डेट है वो इलेवेंथ मार्च है, तो तीन दिन पहले का है ये, है ना। तो अगर आज आप कोई चेंज करते हो तो उसको यहाँ पर इफेक्ट लेने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है। तो वैसे अभी आपको समझ में आया कि कवरेज रिपोर्ट के अंदर हमको क्या पता चल रहा है कि हमारे पेजेस कौन से इंडेक्स हो रहे हैं और नहीं हो रहे हैं, तो क्या प्रॉब्लम है, कुछ पेजेस में एरर आ रहा है तो क्या प्रॉब्लम है, कोई इंपॉर्टेंट पेज ऐसा तो नहीं जो इंडेक्स ही नहीं हो पा रहा है और क्या रीजन उसके पीछे आ रहा है। तो ये सारी चीजें जो हमें कवरेज वाले सेक्शन के अंदर पता चलती है। इसलिए मैं रिकमेंड करता हूं कि सबसे पहले ना पूरी कवरेज की जो रिपोर्ट है ना उसको प्रॉपरली स्कैन कर लो और यहां से आप इस रिपोर्ट को अगर एक्सपोर्ट करना चाहो तो that you can also do. तो गाइस I believe अभी आपको बहुत सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी इस पर्टिकुलर वीडियो में। इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.